Hello students, you are watching GAJANAND ACADEMY's YouTube channel. और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class 11th mathematics chapter number 1 sets exercise 1.4 का क्वेश्चन नंबर 1। केवल हम एक क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। हम क्या कह रहा है क्वेश्चन, चलिए स्टार्ट करते हैं video. Find the union of each of the following pairs of set, यानी कि आपको यहाँ पेयर दे रखे हैं और हर पेयर में आपको क्या निकालना है, यूनियन निकालना है। तो फर्स्ट वाला हम कैसे सॉल्व करेंगे, अगर हम x यूनियन y निकालेंगे तो कैसा निकलेगा, 1 2 3 और 5, बस इतना ही होगा। 1 हो गया, 3 हो गया, 5 आ गया और इधर से 2 आ गया। अगला देखते हैं हम सेकंड क्या कह रहा है, A का यूनियन B के साथ, यहाँ पे ये ब्रैकेट गलत लगा हुआ है, ठीक है। A का B के साथ यूनियन तो A आ गया, B आ जाएगा, C भी आ जाएगा, और कौन सा आएगा, A आ गया, B आ गया, C आ गया, E लेना है, I लेना है, O लेना है और U लेना है। ये हो गया कंप्लीट, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में 5 पार्ट दे रखे हैं आपको, ये 2 क्वेश्चन हो गए इसमें से फर्स्ट के हमारे यहाँ। तो हम चलते हैं थर्ड की ओर। थर्ड क्या कह रहा है आपसे, A एक सेट है जिसमें x is a natural number and multiple of 3। Okay, तो हमें इसको बनाना पड़ेगा। एलिमेंट्स क्या बनेंगे, नेचुरल नंबर आपको पता है 1 से शुरू होते हैं, लेकिन मल्टीपल ऑफ 3 लिखने हैं हमें, तो 3 6 9 12 इस तरीके से चलते जाएंगे ये। और okay okay sorry sorry sorry, ये ए है ये ना, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसको हटा देते हैं। हम्म, ये ए है और ये बी है। बी के लिए हम ले रहे हैं natural number less than 6, 6 से लेस देन नंबर कौन से होंगे, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया। 6 से लेस देन होने चाहिए ना, 6 नहीं बोला है इसने, ठीक है, लेस देन बोला है। अब आपसे क्या पूछ रहा है यहाँ पे, अब आपसे पूछ रहा है कि ए का यूनियन निकालना है हमें बी के साथ, तो कैसे निकलेगा ए का यूनियन, ए का यूनियन निकलेगा इन दोनों में जो कॉमन है वो तो केवल 3 है, उसके बाद कौन सा कॉमन है इन दोनों के अंदर से जो इन दोनों में आ रहा है ना, यूनियन, सॉरी यूनियन का मतलब क्या है, वो सारी डिजिट लेनी है आपको। Okay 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 sorry sorry sorry, मैं इंटरसेक्शन निकालने लग गया ना। तो ये हो जाएगा आपके पास, जैसे 1 हो गया है, 2 हो गया है, 3 हो गया है, 4 हो गया है, 5 हो गया है, फिर आपके पास 6 भी आ जाएगा, 9 भी आ जाएगा, 12 भी आ जाएगा और ये चलता जाएगा इस तरीके से। समझ रहे हैं आप, मतलब कि यूनियन में हमें ये सारे नंबर्स तो लेने ही हैं, 1 2 3 4 5 ये तो लेने ही है हमें। इसके साथ में हमें ये जो 3 के मल्टीपल दे रखे हैं वो भी यूज करने हैं, ठीक है। आप यहाँ पे डायरेक्टली भी लिख सकते हैं कि multiple of three and number less than six, ये भी हम लिख सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। ये थर्ड के बाद आ जाते हैं हम इसके फोर्थ वाले पे। फोर्थ क्या कह रहा है, ए के अंदर जो एलिमेंट बनेंगे कौन से बनेंगे, नेचुरल नंबर होंगे, लेकिन वन से लेके सिक्स तक किस तरीके से है ये, इसमें वन नहीं आएगा, इसमें टू आएगा, क्योंकि ये एक्स जो है वो वन से ग्रेटर देन है, ठीक है। टू के बाद थ्री आ गया, फोर आ गया, फाइव आ गया और सिक्स भी लेना होगा आपको क्योंकि यहाँ इक्वल्स टू का साइन है। बी देख लेते हैं, बी कितना होगा, नेचुरल नंबर है और वो सिक्स और टेन के बीच में लाई कर रहा है, ओके। सिक्स के बाद आएगा सेवन, एट, नाइन और बस नाइन, टेन तो आएगा नहीं, टेन से लेस देन है नंबर। अब ए का यूनियन निकाल लेते हैं हम बी के साथ, क्या निकलेगा ए का union, two three four five six seven eight और नाइन, ये हो गया आपका थर्ड और फोर्थ वाले केस में। आगे देखते हैं, लास्ट है इसका फर्स्ट का फिफ्थ। ए एक सेट दे रखा है वन टू थ्री और बी दे रखा है आपको नल सेट। ये थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है, नल सेट दे दिया। अब आपको इन दोनों में क्या निकालना है, यूनियन निकालना है। नल सेट का मतलब तो कोई एलिमेंट नहीं है, नो एलिमेंट है इसका मतलब तो। अब आप ए का यूनियन निकालो बी के साथ, तो क्या निकल के आएगा, यही डिजिट निकल के आएगी वन टू थ्री, यानी कि ए ही निकल के आएगा इन शॉर्ट, ठीक है, क्लियर है। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट यहाँ पे, ओके।